देखो मेरी बहू कितनी बेवकूफ है, आज मैं तुम लोगों को साबित करके रहूंगी। माँ जी आपने बुलाया? हाँ बहू आ बैठ। एक बात बता, अगर तुझे 10 करोड़ रुपए मिले और 1 करोड़ सच्चा दोस्त तो तू क्या चुनेगी? 1 करोड़ और सच्चा दोस्त।
सभी पड़ोसनें बहू पर हंसने लगती हैं।
देखा, मैंने पहले ही कहा था ये बेवकूफ है। वैसे बहू 1 करोड़ सच्चे दोस्त का करेगी क्या? माँ जी जैसा कि आपने पहले ही कहा था वो मेरे सच्चे दोस्त हैं, तो सबसे मैं 10 रुपए उधार ले लूंगी, तब मेरे पास हो जाएंगे 10 करोड़ रुपए। ओ, तो तुझे 10 करोड़ रुपए चाहिए थे। अरे सासू माँ आगे का प्लान तो सुनो। इन 10 करोड़ रुपए से मैं एक चॉकलेट की फैक्ट्री खोलूंगी। जैसा कि वो सब मेरे सच्चे दोस्त हैं, यानी कि सच्चे कस्टमर भी, तो अगर वो डेली 10 रुपए की एक चॉकलेट भी खरीदते हैं तो मैं डेली 10 करोड़ रुपए कमाऊंगी। क्यों सासू माँ, मैं ठीक सोच रही हूँ ना?
एक दिन शीना और मीना आपस में बात कर रही होती हैं।
मैं ना आज के बाद किसी भी लड़के पर भरोसा करूंगी ही नहीं बिल्कुल। ये सब के सब ना कुत्ते कमीने धोखेबाज होते हैं एक नंबर के। अरे क्या हो गया, ऐसा क्यों कह रही है तू? तेरे बॉयफ्रेंड से लड़ाई हो गई है क्या तेरी? नाम मत ले उस धोखेबाज का, आज के बाद शक्ल भी नहीं देखूंगी उसकी।
OMG.
हाय दैया, किसी और लड़की के साथ पकड़ लिया क्या तूने उसको? तू तो कहती थी बड़ा लॉयल है वो, तेरे अलावा किसी और लड़की को आंख उठाकर भी नहीं देखता। हाँ तो मेरा बंदा लॉयल ही है, वो सिर्फ मुझसे ही प्यार करता है, तेरे वाले की तरह नहीं है जो हर दूसरी लड़की को देखकर आंखें सेकता फिरता है। हाँ तो फिर क्या हुआ है, क्यों गालियाँ दे रही है उसे? एक्चुअली ना मैंने उसे दूसरी लड़की के साथ नहीं पकड़ा, बल्कि उसने मेरे को मेरे दूसरे बॉयफ्रेंड के साथ देख लिया कल। उसने मुझसे बोला था कि मैं एक हफ्ते के लिए बाहर जा रहा हूँ और झूठ बोलकर वो गया भी नहीं। धोखेबाज कहीं का, ऐसे कौन झूठ बोलता है?
एक गांव में एक काली रंग की लड़की को बहुत ज्यादा परेशान करते थे लोग और अक्सर उसे चिढ़ाया भी करते थे कि कलूटी तुझसे तो कोई ब्याह भी नहीं करेगा, ऐसे ही कंवारी रह जाएगी तू। गांव वालों की ये बातें सुनकर उसे बहुत बुरा लगता था। भगवान ने एक दिन उसकी सुनी और उसे एक बहुत ही खूबसूरत दूल्हा मिला। ससुराल में सभी उसकी बहुत सेवा करते थे और कोई उसके रंग का मजाक भी नहीं उड़ाता। फिर एक दिन जब उसे मायके जाना होता है तब।
माँ जी आप लोग मुझे इतना प्यार करते हो, मेरा तो मन ही नहीं होता कि कभी मैं इस घर से दूर जाऊं। तो बहू कौन कह रहा है तुझे यहाँ से जाने को? मैं तो कहती हूँ तू हमेशा घर से कहीं जा ही मत, दूध दही खा और मौज कर। तू रहेगी तो हमें भी तो दूध दही मिलेगा। माँ जी दूध दही तो इस घर में पहले से ही इतना है, मेरे आने से आपको दूध दही कैसे मिलेगा? मैं समझी नहीं। वो क्या है ना बहू, तेरी शादी के समय हमारी भैंस की बछिया खो गई थी, जब से तू आई है तेरी शक्ल देख के वो दूध दे देती है कम से कम।
बहू बेचारी अब तक बेहोश है। शीना और मीना आपस में बातें कर रही थी। मीना कुछ दुखी सी लग रही थी।
क्या हुआ मीना, इतनी सैड क्यों है? यार जिंदगी की लगी पड़ी है, ऐसा मन कर रहा है कि मैं शादी ही ना करती तो अच्छा होता।
अरे ऐसी क्या दिक्कत आ गई तेरी जिंदगी में, सब कुछ अच्छा तो चल रहा है। तेरी शादी होगी ना तब पता चलेगा कि शादी के बाद क्या हाल होता है। तू जीजू से परेशान है क्या? और नहीं तो क्या, एक काम नहीं करते मेरे साथ, सारा दिन टीवी देखते हैं। कोहली ने मारा चौका, कोहली ने मारा छक्का। हाँ यार, बर्तन धुलते धुलते हाथ की लकीरें मिटने लगी है मेरी। अरे बस कर पगली, रुलाएगी क्या अब? तेरे दुख का परमानेंट इलाज तो नहीं है, लेकिन एक आइडिया दे सकती हूँ जो तेरा दर्द थोड़ा सा कम कर देगा बहन। जब भी तू बहुत ज्यादा दुखी हुआ करे ना तो अपनी शादी की वीडियो रिवर्स करके देख लिया कर। उसमें जीजू तेरे गले से वरमाला उतारेंगे, तू कार में बैठकर घर चली जाएगी और वो नाचते नाचते अपने घर चले जाएंगे और तू फिर से एक बार कुंवारी हो जाएगी।
मीना अपनी जिंदगी में बहुत खुश है। <laughs>